सो दोस्तों, आप लोग करंट अफेयर्स की बहुत ज़्यादा डिमांड कर रहे थे तो आपकी डिमांड पे मैं ले आया हूँ 500 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अक्टूबर महीने के, ठीक है? ऐसे ही नवंबर, दिसंबर, जनवरी के करा दूँगा और सितंबर, अगस्त के भी करा दूँगा। देखो आर ओ आर ओ के लिए आपको छः महीने का करंट और यही करंट, फ़ायदा देखो इस बार, यही करंट यूपी पीसीएस prelims में भी काम आएगा, है ना? तो डबल मजा है इस बार, तो गोल्डन चांस है ये इस बार का कि जो आर ओ आर ओ की तैयारी हो रही है वही पीसीएस में काम आएगी, क्योंकि भाई यूपीएससी और यूपी पीसीएस ये दोनों अलग ना हो, है ना? आप उन दोनों में एक साथ पैर रखने में दिक्कत हो सकती है, अजय देवगन वाला हाल हो जाएगा, दो बाइक में चलना, बीच में खंबा आ गया तो फिर टाइम टाइम फिर, समझ रहे हो बात को? तो और ये अच्छा चांस है कि यार यूपी पीसीएस prelims और आर ओ आर ओ ये दोनों ही सेम है, तो इसलिए चलिए शुरुआत करते हैं। पहला question, recently researchers have discovered a new damselfly species Armageddon red tail in which state, ठीक है? तो मतलब हाल ही में शोधकर्ताओं ने किस राज्य में एक नई डैमेज फ्लाई प्रजाति आर्मगेडॉन रेड टेल की खोज की है? तो दोस्तों ये करी है केरल से। कहाँ से? केरल। देखो जब भी किसी भी नई स्पीशीज की आप देखोगे शुरुआत होती है ना, नई स्पीशीज मिलेगी तो आपको वो वेस्टर्न घाट पे ही मिलेगी, है ना? ये वेस्टर्न घाट जो होता है यहीं पे मिलेगी, ठीक है, क्योंकि यहाँ बहुत एंडेमिक स्पीशीज पाई जाती हैं, ठीक। चलिए क्वेश्चन नंबर दो, पाँच अक्टूबर 2023 को किस देश की राजधानी कुआलालंपुर में आयोजित एटी एटो जीरो आसियान शिखर सम्मेलन में भारतीय नवीकरणीय ऊर्जा विकास एजेंसी लिमिटेड मंडप का उद्घाटन किया गया, ठीक है। तो ये बताना है एटो जीरो एशियन समिट जो कहाँ हुई है? कुआलालंपुर। तो आपको ये पता चल गया भैया कुआलालंपुर किसकी राजधानी है? मलेशिया की राजधानी है, ठीक है। यहीं पे ये समिट भी हुआ है, एटो जीरो एशियन समिट, ठीक है, याद रखना कुआलालंपुर। और मैप भी याद रख लो भैया, मलेशिया जो है इधर पड़ेगा, उसके बॉर्डर एकदम रटे होने चाहिए, एग्जाम में पूछ सकता है, ठीक है, थाईलैंड, लाओस, ये सब, ठीक है। चल, सातवीं भारत यूरोपियन यूनियन साइबर वार्ता कहाँ आयोजित हुई है दोस्तों? तो ये ब्रुसेल्स में आयोजित हुई है। कहाँ पे आयोजित हुई है? ब्रुसेल्स में। तो ऑप्शन कलर्ड है तो वो तो ऑलरेडी आपको दिख ही रहा होगा। चलिए, हाल ही में किस देश की मानवाधिकार कार्यकर्ता नरगिस मोहम्मदी, कौन? नरगिस मोहम्मदी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा मैं आपको उसको एक्स्ट्रा बता दूँगा, ठीक है। नरगिस मोहम्मदी को नोबेल पीस प्राइज मिला है। अब इस क्वेश्चन को ऐसे भी पूछ सकता है कि भैया पीस प्राइज जो है वो किसको मिला है, तो आपको नाम भी याद रखना है, नरगिस मोहम्मदी कहाँ की है? ये ईरान की है और इनको नोबेल पीस प्राइज मिला है, ठीक है। ये ऐसे करके याद रखने तीन चीज़ें आपको, मोस्ट इंपॉर्टेंट था ये। हाल ही में जलवायु परिवर्तन के क्षेत्र में योगदान के लिए किस भारतीय मूल स्पिनोजा पुरस्कार से सम्मानित किए गया, ठीक। किस भारतीय मूल को, मतलब जो भारतीय नागरिक है, भारतीय मूल का मतलब समझे इंडियन ओरिजिन का है, उसे स्पाइनोजा प्राइज मिला है, ठीक है। तो स्पाइनोजा प्राइज मिला है दोस्तों डॉक्टर जोयिता गुप्ता को। किसको मिला है? जोयिता गुप्ता को। क्लाइमेट चेंज के लिए इन्होंने काफ़ी काम करा है, ठीक है। न्यूज़ में भी ये काफ़ी रही थी, आपने देखा होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं।
चलिए दोस्तों छठा नंबर देखते हैं। 30 सितंबर 2023 को सीमा सड़क संगठन के, मतलब बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन जिसको बीआरओ बोलते हैं, के 28वें महानिदेशक का पदभार किसने ग्रहण किया है? तो रघु श्रीनिवास ने किया है। किसने? रघु श्रीनिवास। तो इन सब चीज़ों पे आप यूपी पीसीएस बहुत कम सवाल पूछता है, तो इनको बस ऊपर ऊपर से थोड़ा देख लो कि ऑप्शन में है तो स्टक कर जाए, ठीक। रघु श्रीनिवास। हाल ही में किस राज्य सरकार ने सरकारी नौकरियों में महिलाओं को 35% आरक्षण देने की घोषणा की है? ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि मध्य प्रदेश में चुनाव भी हुआ है तो मुख्यमंत्री भी बदले, तो ये ज़रूरी है, ठीक। तो मध्य प्रदेश हो जाएगा दोस्तों, ठीक है, याद रखिएगा सरकारी नौकरी में महिलाओं को 35% आरक्षण मध्य प्रदेश दे रहा है। चलिए ऐसे ही आठवां देखते हैं। हाल ही में हाइसेंस ने किस भारतीय क्रिकेटर को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? ठीक, ये बताना है आपको भैया। तो किसको अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो रविंद्र जडेजा को हाइसेंस ने बनाया है। इसमें भी आप अगेन कम इंपॉर्टेंट है, इस पर कम ध्यान दे सकते हो। हाल ही में किस, किसे एशिया पैसिफिक स्क्रीन अवार्ड 2023 में सर्वश्रेष्ठ निदेशक के रूप में नामित किया गया है? तो ये इंपॉर्टेंट है, इसको आपको ध्यान देना पड़ेगा, रीमा दास। ठीक है दोस्तों, एशिया पैसिफिक स्क्रीन अवार्ड किसको मिला है? रीमा दास को, क्योंकि वर्ल्ड के जो होते हैं वो थोड़ा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। चलिए, हाल ही में खबरों में रही दक्षिण लोनक झील किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में? अगेन ज्योग्राफी के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो लोनक लेक कहाँ पे है ये आपको पूछ सकता है। तो South Lhonak lake is situated in which state? तो ये आपकी सिक्किम में है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है ज्योग्राफी में भी और करंट में भी है, ठीक है। ये कहाँ पे है? सिक्किम में। चलिए ग्यारहवां देखते हैं। एशियन गेम्स 2023 के भाला फेंक प्रतियोगिता में नीरज चोपड़ा ने कौन सा पदक जीता है? तो दोस्तों इनको गोल्ड मेडल मिला है नीरज चोपड़ा को, किसमें? जैवलिन थ्रो आपने देखा ही होगा एशियन गेम्स में, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। The teacher we need for the education we want, the global imperative to reverse the teacher shortage, ये एक थीम है इस बार की, किसकी? विश्व शिक्षक दिवस की। तो दोस्तों वर्ल्ड टीचर डे कब मनाया जाता है? 5 अक्टूबर को। कब मनाया जाता है? 5 अक्टूबर को। और हम लोग कब मनाते हैं दोस्तों टीचर्स डे? 5 सितंबर को, ठीक है, ये पता होगा आपको। और वर्ल्ड टीचर डे 5 अक्टूबर, ठीक है, दोनों में कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए, ठीक है। चलिए तेरहवां देखते हैं, 2030 फीफा विश्व कप की मेजबानी कौन से देश करेंगे? बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इस पे थोड़ा ज़्यादा फोकस करना है, इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उसको मैं बता दे रहा हूँ, उसको आप अलग से याद करना। 2030 का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या है कि भैया फीफा वर्ल्ड कप कहाँ होगा? स्पेन, पोर्तुगल, मोरक्को, ठीक है, स्पेन, पोर्तुगल, मोरक्को। और अभी इससे पहले जो हुआ था दोस्तों वो कहाँ हुआ था आपको पता होगा, कमेंट में बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट रहा था। चलिए नेक्स्ट देखते हैं।
फिनटेक स्टार्टअप स्लाइस का विलय किस बैंक के साथ किया जाएगा? ठीक है, तो एक फिनटेक स्टार्टअप स्लाइस बैंक है, वो किसके साथ मर्ज करेगा भैया, किस बैंक के साथ? तो North East Small Finance Bank. कौन सा? North East Small Finance Bank. तो ये इकोनॉमी में आ सकता है, ठीक है। अगेन थ्री स्टार मैं इसको दूंगा, फाइव स्टार नहीं दूंगा। चलिए, प्रतिवर्ष विश्व सेरेब्रल पाल्सी दिवस ये कब मनाया जाता है? ठीक, वर्स्ट सेरेब्रल पैल्सी डे कब मनाते हैं? छः अक्टूबर को, ठीक है, कब मनाते हैं? छः अक्टूबर को। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं इसको भैया फाइव स्टार देना चाहूँगा। Five star most important. Five star का मतलब क्वेश्चन आउट आना है, ठीक है। तो कृष्णा वाटर डिस्प्यूट किन नदियों के बीच में है? ठीक है, सबसे पहले बताइए भैया, तो ये आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटका। कहाँ कहाँ? आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र और कर्नाटका, इनके बीच में यह डिस्प्यूट चल रहा है। दूसरी बात अगर पूछ ले आपसे कि भैया ये बताओ कि कृष्णा रिवर निकलती कहाँ से है, ये पूछ ले अगर, तो दोस्तों कृष्णा रिवर जो है, आपने पढ़ा है, मैंने ज्योग्राफी जो चल रही है, ज्योग्राफी के मेरे लेक्चर आप देख रहे होगे अगर, तो आपको बताया था मैंने कृष्णा रिवर महाबलेश्वर से निकलती ही भैया वेस्टर्न घाट से, ठीक है। तो ये आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटका होते हुए ये बे ऑफ बंगाल में गिर जाती है, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट था, ये भी याद रखना, कृष्णा वाटर डिस्प्यूट आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटक। हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किस राज्य में समक्का सरक्का केंद्रीय जनजाति विश्वविद्यालय की स्थापना की है? ठीक, तो recently union cabinet has approved the establishment of Sammakka Sarakka central tribal university in which state? तो तेलंगाना में दोस्तों ये करी है, ठीक है। अब यहाँ भी अगेन चुनाव हुए हैं तो ये बहुत ज़्यादा हो जाता है इंपॉर्टेंट, ठीक है। चलिए, निर्माणाधीन उत्तरी कोयल जलाशय परियोजना से किस राज्य को सिंचाई की सुविधा प्राप्त होगी? ठीक है, नॉर्थ कोयल रिजर्वायर प्रोजेक्ट ये कहाँ पे हुआ है? बिहार, झारखंड दोनों ही से, ठीक है। North Koel reservoir project Bihar, Jharkhand दोनों। दोस्तों देखो, पीसीएस हो या समीक्षा अधिकारी हो, दोनों ही बड़े पद हैं और इन बड़े पदों के लिए आपको बड़ी मेहनत भी करनी पड़ेगी, ठीक है। अब ऐसा नहीं होगा भाग गए आप और सिपाही बन गए तो फिर रोडों पे आपको क्या करना पड़ेगा, रोड पे ही काम करना पड़ेगा। आप थोड़ा अधिकारी वाली लाइफस्टाइल चाहते हो, थोड़ा बड़ा पद चाहते हो, तो आपको बड़ी मेहनत भी करनी पड़ेगी। अब सोचो यार 500 क्वेश्चन कर लिए, इन्हीं में से फंस जाए सब, तो ऐसा नहीं होगा। कम से कम हर विषय के दो दो हज़ार, पंद्रह पंद्रह सौ क्वेश्चन आपको रिवाइज होने चाहिए, एकदम रटे होने चाहिए कि जैसे मैं बोल दूं कि यार ये बताओ, चलो तुम आयोग हो, मुझे सौ क्वेश्चन बना के दो बिना उसकी मदद के, अपने दिमाग से, चलो पंद्रह क्वेश्चन ही लिख दो पॉलिटी के, पंद्रह क्वेश्चन ज्योग्राफी के बना दो, तब कुछ बनेगा कि हाँ आपको आपने पढ़ा है, ठीक है। अपने आप से यार धोखा मत दो, दुनिया को धोखा दो, खुद को धोखा मत दो।
चलो खैर आगे बढ़ते हैं। इस वीडियो को भी दो से तीन बार देखोगे ना, करंट कवर हो जाएगी आराम से। कुछ नहीं यार, लेटे रहो, आराम से देखते रहो, रटते रहो, है ना। पिक्टोग्राफिक इमेज से ज़्यादा अच्छे से लर्न होता है। चलिए, the government of India has notified the formation of which of the following board in October 2023, ठीक है। तो गवर्नमेंट ने कौन सा एक नया बोर्ड बनाने की गठन की सूचना दी है? तो ये करा है नेशनल टर्मरिक बोर्ड, राष्ट्रीय हल्दी बोर्ड, ठीक है। इंपॉर्टेंट है अगेन, याद रखना इसको। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्या हो रहा है ये? चलो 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 कोई बात नहीं। चलिए 20 क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। हाल ही में राष्ट्रीय निवेश और अवसंरचना फंड ने कितने मिलियन डॉलर का भारत जापान फंड लॉन्च करने के लिए Japan bank for international cooperation के साथ साझेदारी की है, ठीक है। तो 600 मिलियन डॉलर की ये साझेदारी हुई है दोस्तों। कितने? 600 मिलियन डॉलर की, ठीक है। 28 नवंबर से 1 दिसंबर 2030 तक, 23 तक देहरादून में आयोजित होने वाले छठवें विश्व आपदा प्रबंधन सम्मेलन का ब्रांड एम्बेसडर के रूप में किसे नामित किया गया है? तो दोस्तों sixth world disaster management conference Dehradun में होनी है, आपको याद रखना है। कौन बना है इसका ब्रांड एम्बेसडर? तो अमिताभ बच्चन बने। कौन बने? अमिताभ बच्चन। चलिए 22 अक्टूबर 2023 में किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री सुख आश्रय योजना लॉन्च किया? ठीक है, तो मुख्यमंत्री सुख आश्रय योजना ये हिमाचल प्रदेश से लॉन्च हुई है। कहाँ से? हिमाचल प्रदेश से, याद रखिएगा। 23 नंबर देखते हैं। अक्टूबर 2023 में केंद्र सरकार ने Jammu Kashmir democratic freedom party को कितने साल के लिए गैर कानूनी घोषित कर दिया? ठीक है, ये भी अगेन इंपॉर्टेंट है कि भैया Jammu Kashmir democratic freedom party को 5 साल के लिए इलीगल कर दिया, अब ये चुनाव 5 साल नहीं लड़ सकती है, ठीक है। क्या हो रहा है ये? चलिए दोस्तों 24 नंबर देखते हैं। हाल ही में जियो मार्ट ने किस क्रिकेटर को नया ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? ठीक है, अगेन कम इंपॉर्टेंट है पर देख लो, महेंद्र सिंह धोनी। हाल ही में अरुणाचल प्रदेश के किस उत्पाद को जीआई टैग प्राप्त हुआ है? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ठीक है। अरुणाचल प्रदेश के किन उत्पादों को मिला है? तो याक चुरपी, खमती राइस और आपका टंगसा टेक्सटाइल, ठीक है। तो ये तीनों इंपॉर्टेंट है। याक, खमती, टेक्स, टंगसा, ऐसे करके याद करो, आएगा एग्जाम में, ठीक है। तो ऐसे भी आ सकता है कि याक चुरपी को जीआई टैग मिला है, ये किस राज्य से संबंधित है? तो अरुणाचल प्रदेश, ठीक है। तो तीनों ही सही है ये।
हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस शहर में दिव्यांगजनों के लिए देश के पहले हाईटेक स्पोर्ट्स ट्रेनिंग सेंटर का उद्घाटन किया? अगेन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भैया। First hitech sports training centre बना है दिव्यांगजनों के लिए, डिसेबल के लिए, ग्वालियर में, ठीक है। एमपी में है तो और न्यूज़ में आ गया, और मोदी जी ने करा है तो, तो ये इंपॉर्टेंट है ही है, ठीक है। और पहला एक तो देश का तो और इम्पोर्टेंट हो जाएगा। 27 अक्टूबर 2023 में जारी अमेरिकी बिजनेस मैगजीन फोर्ब्स की एनुअल अरबपतियों की रैंकिंग में कौन शीर्ष स्थान पर रहा है? ये भी दोस्तों इंपॉर्टेंट है। तो फोर्ब्स जो रैंकिंग जारी करी है इसमें आपका जो बर्नार्ड एर्नॉल्ट है, ठीक है, ये नंबर वन पे रहे हैं, ठीक है, टॉप बिलियनियर में। हाल ही में कौन सा देश लगातार तीसरी बार Asia Pacific Institute for Broadcasting Development का अध्यक्ष चुना गया, ठीक, लगातार तीसरी बार, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि हमारे भारत की बात है ये, तो भारत है दोस्तों, ठीक है। प्रेसिडेंट बना है लगातार तीसरी बार Asia Pacific Institute for Broadcasting Development, ठीक है। चले, हाल ही में उत्तर प्रदेश के प्रतापगढ़ रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? अगेन इंपॉर्टेंट है दोस्तों, यूपी की न्यूज़ है तो, तो और इंपॉर्टेंट है, अलग से इसको याद करना। तो प्रतापगढ़ रेलवे स्टेशन का नाम कर दिया गया है माँ बेला देवी धाम। क्या कर दिया गया है? माँ बेला देवी धाम, ठीक है दोस्तों। चलिए तीसवा देखते हैं। दिलीप नोंगमैथम को उनकी पुस्तक इबेम्मा आमुसुंग नागबेम्मा, नाम देख रहे हो, अगर आप लोगों का ये नाम रख दिया जाए तो मम्मी बुलाएंगी कैसे, अरे बम्मा आमसुंगा, <laughs> कोई सुनाई नहीं, ये पागल हो गया क्या, के लिए किस भाषा में बाल साहित्य पुरस्कार 2023 प्रदान किया गया, ठीक है। In which language has Dilip Nongmeitham had been awarded the Bal Sahitya Puraskar for his book Ibemma Amsung Nagabemma? तो दोस्तों मणिपुरी लैंग्वेज में है ये, तो अगेन इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि मणिपुर में बहुत वायलेंस भी इस बार देखा गया, तो लिंक करता है आयोग भी चीज़ों को, ठीक है, तो मणिपुरी भाषा में, ठीक है। और ऐसे ही पूछ सकता है क्या मणिपुरी संविधान में जो 22 भाषाएं दी हैं क्या उनमें है कि नहीं, ये मुझे आप कमेंट में बताओ ज़रा, ठीक है, पॉलिटी में पढ़ा है आपने। चलिए इकतीस, तेरह से चौदह अक्टूबर तक नौवां जी ट्वेंटी संसदीय अध्यक्ष शिखर सम्मेलन पी ट्वेंटी कहाँ पे आयोजित किया गया दोस्तों? तो ninth G twenty parliamentary speaker जो समिट हुई ये नई दिल्ली में हुआ दोस्तों, ठीक है। दुनिया की सबसे लंबी दवी लेन सुरंग, सेल सुरंग का निर्माण किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में किया गया, ठीक, नाम याद रखना सेला सुरंग इंपॉर्टेंट है। In which state and union territory is the world longest bi-lane tunnel, Sela Tunnel, being constructed? तो सेला टनल दोस्तों अरुणाचल प्रदेश में है। कहाँ है? अरुणाचल प्रदेश में।
चलिए तैंतीस नंबर, हाल ही में किसे 2023 के लिए Tata literature life life time achievement award से सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों Tata literature life life time achieve award ये सी एस लक्ष्मी को मिला है। अगेन कम इंपॉर्टेंट है, ऊपर से देख लो। चौंतीस, हाल ही में 2023 का साहित्य का नोबेल पुरस्कार किस देश के लेखक जॉन फॉसी को मिला है? ये इंपॉर्टेंट है दोस्तों, बहुत ज़्यादा। तो जॉन फॉसी दोस्तों जो नोबेल लिटरेचर इनको पुरस्कार मिला है ये नॉर्वे से संबंधित है, ठीक है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है ये। नोबेल प्राइज सारे ही इंपॉर्टेंट होते हैं। सात से आठ अक्टूबर तक नींव लिटरेचर फेस्टिवल 2023 का आयोजन किस शहर में किया जाएगा, ये बताना है दोस्तों। तो ये दोस्तों नींव लिटरेचर फेस्टिवल बेंगलुरु में आयोजित किया जाएगा, ठीक है। 12 से 14 अक्टूबर 2023 तक 50वां भारतीय अंतर्राष्ट्रीय नीट मेला कहाँ पर लगेगा दोस्तों? फिफ्टीथ इंटरनेशनल नीट फेयर ये कहाँ? तमिलनाडु में लगेगा। अगेन लेस इंपॉर्टेंट। भारतीय तीरंदाज ज्योति सुरेखा वेन्नम और ओजस प्रवीण देवताले ने एशियन गेम्स 2023 तीरंदाजी में क्रमशः महिला, पुरुष, व्यक्तिगत कंपाउंड स्पर्धा में कौन सा पदक जीता है? तो दोस्तों एशियन गेम्स में ज्योति सुरेखा वेन्नम, ओजस प्रवीण, इन सब के नाम याद रखना। आर्चरी में इन्होंने गोल्ड मेडल जीत लिया है, ठीक है। ज्योति सुरेखा वेन्नम और ओजस प्रवीण देवटले, ठीक है, ये दो नाम आपको याद रखने, आर्ची से संबंधित है। अड़तीस अक्टूबर 2023 में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने किसे नया कार्यकारी निदेशक नियुक्त किया है? अगेन इंपॉर्टेंट है भैया, आरबीआई के बारे में बात कर रहे हैं। न्यू एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर बने हैं मुनीश कपूर। कौन बने हैं? मुनीश कपूर, ठीक है। अक्टूबर 2023 में देहरादून में चौथे ई एम आर एस राष्ट्रीय सांस्कृतिक और साहित्यिक उत्सव का उद्घाटन किसने किया है? तो दोस्तों अर्जुन मुंडा ने करा है। अगेन लेस इंपॉर्टेंट। हाल ही में किस राज्य सरकार ने धान की किस्म पूसा चवालीस, मोस्ट इंपॉर्टेंट, ऐसे पूछ लेगा ज्योग्राफी में एग्रीकल्चर जो पार्ट है उससे, कि पूसा चवालीस किसकी वैरायटी है, आलू की, गेहूँ की, धान की या चावल की। तो दोस्तों पूसा चवालीस ये धान की एक किस्म है की खेती पर अगले साल से प्रतिबंध लगाने की घोषणा कर दी है कि भैया पूसा चवालीस अगले साल से आप उसकी खेती नहीं कर सकते। ये पंजाब में है दोस्तों, ठीक है, कहाँ? पंजाब में। चलिए इकतालीस नंबर देखते हैं दोस्तों। चलिए दोस्तों इकतालीस नंबर, अक्टूबर 2023 में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने किस शहर से विशेष संचारी रोग नियंत्रण अभियान का शुभारंभ किया है? ठीक है, special communicable disease control campaign बना दिया है योगी आदित्यनाथ ने, बहुत इंपॉर्टेंट है, अपनी ही कॉन्स्टिट्यूएंसी गोरखपुर से, ठीक है, जहां से वो हैं, ठीक, गोरखपुर।
हाल ही में खबरों में रही टोटो जनजाति, बहुत इंपॉर्टेंट है ज्योग्राफी के लिए। टोटो जनजाति किस राज्य में पाई जाती है? डायरेक्ट क्वेश्चन पूछेगा तो टोटो ट्राइब वेस्ट बंगाल में पाई जाती है। कहाँ पे? वेस्ट बंगाल में। चलिए, 19वें एशियन गेम्स 2023 में भारतीय पुरुष क्रिकेट टीम ने कौन सा पदक जीता है दोस्तों? किसने? इंडियन मेंस क्रिकेट टीम ने नाइनटीन्थ एशियन गेम्स में गोल्ड मेडल जीता है, ये भी याद रखना, क्योंकि भैया इंडियन जो हमारी क्रिकेट टीम है वो तो वर्ल्ड कप हार गई ऑस्ट्रेलिया से, ये जीती है गोल्ड मेडल, इसको याद रखना। हाल ही में राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने तीन और नए जिले बनाने की घोषणा की है। अशोक गहलोत ये भी न्यूज़ में भैया क्योंकि ये हार गए हैं। तीन नए जिले राजस्थान में कौन से बने ये भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि चुनाव हुआ है, ठीक है। अब राजस्थान में इसी के साथ कितने नए जिले हो गए हैं? पचास थे, हो गए हैं तिरपन। कितने हो गए? तिरपन हो गए हैं, याद रखिएगा। I A F air power beyond boundaries theme के साथ भारतीय वायुसेना दिवस 2023 किस दिन मनाया गया दोस्तों? तो इंडियन एयरफोर्स डे आप सबको पता है आठ अक्टूबर को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? आठ अक्टूबर। Again very important question. Jaipur में आयोजित सीनियर नेशनल जूडो चैंपियनशिप में उत्तर प्रदेश के रोहन बिश्नोई ने कौन सा पदक जीता? अब ये यूपी की बात कर रहे हैं तो थोड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है। सीनियर नेशनल जूडो चैंपियन में जयपुर में सिल्वर मेडल जीता। क्या कौन सा medal? Silver medal Rohit Bishnoi. हाल ही में शोधकर्ताओं ने किस राज्य की मिलक नदी में मछली की एक नई प्रजाति बादिस लीमा कुमी की खोज की है? Recently researchers have developed recently researchers have discovered a new species of fish Badis lima kumi in Milak river. ठीक, तो ये दोस्तों नागालैंड में करिए। कहाँ करिए? नागालैंड में, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर अड़तालीस, एक अक्टूबर 2023 को सैन्य नर्सिंग सेवा एमएनएस का डैश स्थापना दिवस मनाया गया। तो दोस्तों एमएनएस का अट्ठानवेवां मतलब मिलिट्री नर्सिंग सर्विस का अट्ठानवेवां दिवस मनाया गया एक अक्टूबर 2023 को, ठीक है। अगेन लेस इंपॉर्टेंट। किस राज्य में स्थित शोर टेम्पल भारत का पहला हरित ऊर्जा पुरातत्व स्थल बन गया? ठीक है, इंपॉर्टेंट है दोस्तों क्योंकि पहले की बात कर रहा है, वो भी भारत में है, ठीक है। India first green energy archaeological site जो है ये तमिलनाडु बनी है दोस्तों। कौन सी बनी है? तमिलनाडु। यहीं पे शोर टेम्पल भी लोकेटेड है, आपने देखा होगा, ठीक है, इंपॉर्टेंट है काफ़ी ज़्यादा। हाल ही में किस राज्य सरकार ने भारत की सबसे बड़ी पंप भंडारण परियोजना की आधारशिला रखी है? ठीक है, India largest pump storage project again Madhya Pradesh में रखी गई, तो इंपॉर्टेंट हो जाती है क्योंकि चुनाव हुए हैं और न्यूज़ में काफ़ी था, ठीक है।
चलिए इक्यावन, सात अक्टूबर 2023 को अखिल भारतीय पुलिस विज्ञान कांग्रेस का आयोजन किया गया। All India Police Science Congress was organise on seven October 2023। तो ये कहाँ करा गया दोस्तों? देहरादून में। कहाँ किया गया? देहरादून में, ठीक है। विरासत स्मारक को बढ़ावा देने के लिए उपहार की दुकानें स्थापित करने की योजना कौन बना रहा है? ठीक है, which has planning to set up gift shop to promote the heritage monument. तो दोस्तों हेरिटेज वगैरह का काम आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ही करती है, याद रखना, ऐसे लिंक भी कर सकते हो। चलिए, उत्तर प्रदेश सरकार ने अक्टूबर से दिसंबर 2023 के बीच तीन माह में कितने लाख टन मोटे अनाज की खरीद का लक्ष्य रखा है? ठीक है, तो दोस्तों ये भी उत्तर प्रदेश की बात कर रहा है, पाँच से, वो भी अक्टूबर से दिसंबर में ही मोटा अनाज जो खरीद रहा है उत्तर प्रदेश में योगी सरकार, 5.82 लाख मीट्रिक टन, समझ रहे हो कितना ह्यूज अमाउंट में है ये। चलिए चौवन देखते हैं, अक्टूबर 2023 में जीएसटी परिषद ने ब्रांडेड प्री पैकेज्ड और लेबल वाले बाजरा आधारित आटे पर जीएसटी को 18% से घटाकर कितने प्रतिशत कर दिया है? ठीक है, तो ये दोस्तों जीएसटी को कम करा गया है। उत्तर प्रदेश की बात करेगा तो और ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि जीएसटी काउंसिल ने इसको करा है। तो ये 18% से घटा के दोस्तों 5% कर दिया गया है, ठीक है। चलिए, बिहार के बाद किस राज्य सरकार ने जाति आधारित जनगणना कराने की घोषणा की है? अगेन जाति आधारित जनगणना बहुत न्यूज़ में है, तो याद रखना बिहार में ऑलरेडी कास्ट सेंसस हो चुका है। माफ़ कीजिएगा दोस्तों, थोड़ा आगे बढ़ गया था, चलिए कोई बात नहीं। देखो बिहार में हो चुका है तो बिहार के साथ राजस्थान ने भी बात करी थी कास्ट सेंसस कराएँगे, हालाँकि अब उन पर लाती पड़ गई है अशोक गहलोत सरकार पे, नई सरकार आ गई, अब देखो क्या होता है, ठीक है। हालाँकि मुश्किल है राजस्थान में अब। तो दोस्तों याद रखना बिहार में हो चुका है, राजस्थान ने भी बात करी थी। हाल ही में किस देश की कंपनी पीएलडी स्पेस ने अपना दोबारा इस्तेमाल योग्य रॉकेट म्यूरा वन को लॉन्च किया है? तो दोस्तों रॉकेट म्यूरा वन ये रिलेटेड है स्पेन स्पेस एजेंसी से, ठीक है, पीएलडी से स्पेन स्पेस एजेंसी। चलिए आगे देखते हैं 57 जो क्वेश्चन, एशियन गेम 2023 में भारतीय महिला कबड्डी टीम ने कौन सा पदक जीता है? ठीक है, तो which medal has been won by the Indian women's kabaddi team in the Asian Games? तो दोस्तों ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हमारी महिलाओं की बात हो रही है, हमारी महिलाएँ कंटिन्यू भारत की इज्जत को आगे बढ़ाती जा रही हैं, तो गोल्ड मेडल जीता है दोस्तों कबड्डी टीम ने, ठीक है।
हाल ही में किस देश में परमाणु ऊर्जा से चलने वाली क्रूज मिसाइल ब्यूरोवेस्टनिक का सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया? तो दोस्तों ब्यूरोवेस्टनिक नाम से ही पता चल रहा है ये रशियन है। कौन सी? रशियन मिसाइल है। चलिए, 10 अक्टूबर 2023 से भारत नागपट्टनम तमिलनाडु से किस देश तक नौका सेवा शुरू करेगा? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों। फेरी सर्विस शुरू हुई है नागपट्टनम तमिलनाडु से श्रीलंका के लिए, ठीक है। और श्रीलंका ने भारतीयों के लिए वीज़ा फ्री एंट्री भी कर दी है, तो इसलिए ये न्यूज़ में आ जाता है, ठीक है दोस्तों। प्रत्येक वर्ष किस दिन विश्व कपास दिवस मनाया जाता है? ये भी अगेन इंपॉर्टेंट है। वर्ल्ड कॉटन डे 7 अक्टूबर को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 7 अक्टूबर को। चलिए दोस्तों इकसठ नंबर देखते हैं। नवंबर 2023 में आयोजित होने वाले राष्ट्रीय तीरंदाजी चैंपियनशिप की मेजबानी कौन सा शहर करेगा? ठीक, which city will host national archery championship in November 2023? तो अगेन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्योंकि भैया अयोध्या बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है, अभी और आएगा 22 जनवरी को जब हमारे रामलला मंदिर का उद्घाटन होगा। पूरे वर्ल्ड में न्यूज़ में तो ये है ही, और पूरे वर्ल्ड में भारत का परचम भी लहरेगा, मतलब इंटरनेशनल कवरेज है उसकी दोस्तों। तो इंपॉर्टेंट है, नेशनल आर्चरी चैंपियनशिप नवंबर में हुई है अयोध्या में, ठीक है। किस वेब सीरीज ने 28वें बुसान फिल्म फेस्टिवल में सर्वश्रेष्ठ एशियाई टीवी सीरीज का अवार्ड जीता है? तो दोस्तों ये एक twenty eighth Busan film festival scoop उसने जीता है, तो आ सकता है क्योंकि एकदम अलग क्वेश्चन है। दोस्तों एक चीज़ समझ लो, RO ARO का पेपर बहुत टफ आने वाला है इस बार, 2021 से भी ज़्यादा कठिन आएगा। कारण है कि बहुत कंपटीशन है इस बार, ठीक है। और RO ARO का पेपर prelims का काफ़ी टफ आता है, स्पेशली जीएस की मैं बात कर रहा हूँ। तो इसलिए कमर को तगड़े से टाइट रखो और क्वेश्चन का लेवल को अच्छे से रिवाइज करो, जो टफ क्वेश्चन उनको ज़्यादा फोकस दो। चलो बात कर रहे हैं, who was the flag bearer for India at the closing ceremony of Hangzhou Asian Games, ठीक है। तो हांगझोउ एशियन गेम्स में किसने भैया भारत का ध्वजवाहक के रूप में कार्य किया? तो पी आर श्रीजेश ने। किसने? पी आर श्रीजेश। चौसठ नंबर देखते हैं, सभी सरकारी स्कूलों में स्मार्ट क्लास की सुविधा वाला उत्तर प्रदेश का पहला जिला कौन बना है? Which has become the first district of Uttar Pradesh to have smart class facility in all government schools? तो ये दोस्तों बरेली बन गया है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये, क्योंकि यूपी स्पेशल में भी ये आ सकता है। तो बरेली बन गया है दोस्तों स्मार्ट क्लास सारे स्कूल्स में, वो भी गवर्नमेंट स्कूल्स में, आप समझ रहे हो।
चलो पैंसठ देखते हैं। हाल ही में किस देश ने जासूसी सैटेलाइट याओगान तैंतीस जीरो चार लॉन्च किया है? ठीक है, which country has recently launch spy satellite Yaogan तैंतीस जीरो चार? तो याओगान नाम से ही पता चल रहा है चाइना ने करा है दोस्तों, ठीक है, चाइना ने। अब दोस्तों आप समझ रहे हो पैंसठ क्वेश्चन मैंने करा दिए। अब इस वीडियो में जितने लोग इसको देखे होंगे ना, आधे लोग गारंटी में कह रहा हूँ पैंसठ तक भी नहीं पहुंचे होंगे, पाँच दस देखे होंगे, स्किप कर दिए होंगे। तो ये आप समझो कंपटीशन फॉर्म तो भरा गया है, ठीक है, जो हमें रियल कंपटीशन दिखता है ना वो काफ़ी कम लोगों में दिखता है, क्योंकि हर लोगों के अंदर एक फेक कॉन्फिडेंस भी होता है, अरे हाँ अपने आप को धोखा देते हैं, नहीं मैं तैयारी कर रहा हूँ। और जहाँ क्वेश्चंस की बारी आती है, पढ़ने की बारी आती है, दस मिनट में ढेर हो जाते हैं, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं, आपका भी उसमें बेनिफिट है अगर आप पढ़ने वाले बच्चे हो, थोड़ा कंसिस्टेंसी अगर आपकी ज़्यादा है, ठीक है। तो मैं यही कहूँगा कि पढ़ाई करने बैठो तो एकदम चीर फाड़ दो, दो घंटे अगर पढ़ने बैठे हो तो सिर्फ दो घंटे पढ़ो, समझ रहे हो मेरी बात को। चलो आठ अक्टूबर 2023 को वार्षिक वायुसेना दिवस परेड कहाँ आयोजित किया गया? तो इसमें दो क्वेश्चन बनेंगे कि वार्षिक वायुसेना दिवस कहाँ कब मनाया जाता है, आठ अक्टूबर को, और ये परेड कहाँ आयोजित की गई, प्रयागराज में की गई, ठीक है। अगेन इंपॉर्टेंट है, यूपी की बात है इसलिए और इंपॉर्टेंट है। हाल ही में थिरिके स्कूलिल अभियान किस राज्य में शुरू किया गया? ठीक, Thirike Schoolil campaign launch in which state? तो ये दोस्तों केरल में करी गई, ठीक है, थिरिके केरल इंपॉर्टेंट है काफ़ी ज़्यादा। हाल ही में किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री लोक सेवा लोक सेवक आरोग्य योजना शुरू करी है? तो मुख्यमंत्री लोक सेवक आरोग्य योजना, which government has started this? तो दोस्तों असम ने करी है, ठीक है, याद रखिएगा असम ने। 69 देखते हैं दोस्तों, राष्ट्रीय दिव्यांग टी ट्वेंटी क्रिकेट चैंपियनशिप 2023 किस टीम ने जीत लिया? National physical disability T twenty cricket championship won by Jammu and Kashmir team, ठीक है, किसने? जम्मू एंड कश्मीर। चलो दोस्तों 70 देखते हैं, एशियन गेम्स 2023 में भारत ने कुल कितने मेडल जीते हैं? बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों ये, बहुत ज़्यादा। एशियन गेम्स में भारत ने इस बार रिकॉर्ड 107 मेडल जीत लिए हैं दोस्तों, कितने? 107 मेडल, ठीक है। देखिए 28 स्वर्ण है जिसमें से 28 सिल्वर मतलब रजत, 41 कॉपर, ठीक है। तो 28 38 41, 28 38 41, ऐसे तीन बार बोलो मेरे साथ, 28 38 41, 28 38 41, ठीक है। चलो दोस्तों इकहत्तर देखते हैं, हाल ही में वर्ष 2022 के राष्ट्रीय किशोर कुमार सम्मान से किसे सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों who was recently awarded national Kishore Kumar awarded? तो ये दोस्तों धर्मेंद्र को मिला है। किसको मिला है? धर्मेंद्र को।
चलिए बहत्तर देखते हैं। Together for trust, together for trust collaborating for a safe and connected future theme के साथ विश्व डाक दिवस यानी वर्ल्ड पोस्ट डे ये कब मनाया गया दोस्तों? इंपॉर्टेंट है बहुत ज़्यादा, ठीक है, वर्ल्ड पोस्ट डे तो ये मनाया गया है दोस्तों 9 अक्टूबर को, ठीक है दोस्तों। तिहत्तर देखते हैं, कौन सा शहर उत्तर प्रदेश का पहला सौर शहर होगा? Which city will be the first solar city of Uttar Pradesh? तो दोस्तों ये होगा आपका अयोध्या, ठीक है, याद रखिएगा कौन हो जाएगा? अयोध्या हो जाएगा। चलिए चौहत्तर देखते हैं। 11 अक्टूबर 2023 को हिंद महासागर रिम एसोसिएशन की तेईसवीं मंत्रिपरिषद बैठक की मेजबानी कौन सा देश करेगा? ठीक है, तो इंडियन ओशियन रिम एसोसिएशन की इस बार की जो मिनिस्ट्री है, मतलब मीटिंग है, ये होस्ट करने वाला है श्रीलंका दोस्तों, ठीक है, कौन करने वाला है? श्रीलंका करने वाला है। चलिए दोस्तों 75 देखते हैं। हाल ही में किस राज्य सरकार ने स्कूली छात्रों के लिए मुख्यमंत्री नाश्ता योजना शुरू कर दी? समझ रहे हो कि भैया ब्रेकफास्ट भी मिलेगा, चीफ मिनिस्टर ब्रेकफास्ट स्कीम, थोड़ी नई स्कीम है इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाती है, और अगेन तेलंगाना में हुई है और चुनाव भी हुए वहाँ, तो इसलिए और इम्पोर्टेंट हो गई है, ठीक है, मुख्यमंत्री ब्रेकफास्ट स्कीम तेलंगाना। चलिए छिहत्तर देखते हैं। हाल ही में प्रकाशित पुस्तक द बुक ऑफ लाइफ, ठीक है, कौन सी? The book of life, my dance with Buddha for success, the book of life my dance for Buddha for success, ये किसने लिखी है? विवेक अग्निहोत्री। इंपॉर्टेंट है बुक बहुत ज़्यादा, क्योंकि आजकल बुक्स भी काफ़ी आने लगी हैं, ठीक है, विवेक अग्निहोत्री। भारत किस दिन national current good manufacturing practice day मनाएगा? ठीक है, national current good manufacturing practice day Bharat मनाएगा दोस्तों 10 अक्टूबर को, ठीक है। चलिए अठहत्तर देखते हैं। हाल ही में एयर इंडिया ने किस शहर में अपनी तरह का पहला इंजीनियरिंग मेगा वेयर हाउस स्थापित किया है? ठीक है दोस्तों, recently Air India has established the first of its kind engineering mega warehouse in which city? तो दोस्तों ये दिल्ली में करा, किसमें करा? दिल्ली में, ठीक है। 79 देखते हैं दोस्तों। हाल ही में ग्रीन वॉशिंग से निपटने के लिए दुनिया के पहले ग्रीन बॉन्ड मानकों को मंजूरी किसके द्वारा दी गई? ठीक है दोस्तों, मतलब the world first green bond standard to combat green washing have been approved by, तो दोस्तों ये यूरोपियन यूनियन ने दी। किसने दी? यूरोपियन यूनियन ने।
चलो 80 देखते हैं। अक्टूबर 2023 में पैसिफिक एशिया ट्रैवल एसोसिएशन, ठीक है, के छियालीसवें संस्करण की मेजबानी किस देश ने की है? Which country hosted forty six edition of Pacific Asia Travel Association? तो ये दोस्तों भारत कर रहा है। कौन कर रहा है? भारत कर रहा है, ठीक है। अस्सी क्वेश्चन हो चुके हैं दोस्तों, अच्छे से कर रहे हो अब तो, जितने कर पाओ वीडियो को पॉज कर लो, फिर देखो आराम से, फिर पॉज कर लो, ऐसे कर लो, ठीक है। चलिए, हाल ही में किस राज्य सरकार ने गंगा डॉल्फिन को राज्य जलीय जीव घोषित किया है दोस्तों? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि यूपी की बात है, ठीक है। तो यूपी गवर्नमेंट ने गैंजेटिक डॉल्फिन को स्टेट एक्वेटिक एनिमल मान लिया है, ठीक है। तो एक नया क्वेश्चन बन गया है, इसको याद जरूर रखिएगा। चलिए 82 देखते हैं। अनुसूचित जाति के छात्रों के लिए किस मंत्रालय ने लक्षित क्षेत्रों में उच्च विद्यालयों में आवासीय शिक्षा योजना शुरू की है दोस्तों? तो दोस्तों देखिए, सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय इसने शुरू करा। किसने? सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय। चलिए 83 देखते हैं। Which country chair 2023 international conference on climate change and nuclear energy 9 से 13 अक्टूबर में जो हुई, तो दोस्तों ये यूएई में हो रही है। कहाँ हो रही है? यूएई में, ठीक है। प्रो कबड्डी लीग के सीजन 10 के लिए रिकॉर्ड सबसे महंगे खिलाड़ी कौन बने हैं? तो इंपॉर्टेंट हो जाता है ये भी, पवन शेरावत दोस्तों। कौन? पवन शेरावत, ठीक है। ऐसे ही आईपीएल का भी याद रखिएगा कौन बने, मिचेल स्टार्क बने अभी तक। आगे की बैटिंग अभी होती है तब देखते हैं कौन बनता है। हाल ही में किस देश की क्लॉडिया गोल्डिन को अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार मिला है? ठीक है, तो क्लाउडिया गोल्डिन किसमें दोस्तों इनको अर्थशास्त्र मिला है? इकोनॉमिक्स में। कहाँ से ये बिली बिलोंग करती हैं? तो ये यूएसए की हैं दोस्तों, ठीक है। नोबेल पुरस्कार मिला है, अर्थशास्त्र में मिला है, यूएसए से है क्लाउडिन गोबिन गोल्डिन सॉरी, ठीक है। अजीब नाम होता है इनके। चलिए छियासी देखते हैं। हाल ही में अपनी तरह का पहला एनपीएस प्रेफरेंस इंडेक्स किसके द्वारा लॉन्च किया गया दोस्तों? ठीक है, तो ये दोस्तों लॉन्च किया गया एचडीएफसी पेंशन द्वारा, ठीक है। किसने? एचडीएफसी पेंशन ने। अगेन लेस इंपॉर्टेंट। हाल ही में प्रोजेक्ट उद्भव पहल किसके द्वारा शुरू किया गया? ठीक है, तो दोस्तों project Udbhav initiative has been launch by Indian Army. बहुत इंपॉर्टेंट है, याद जरूर रखिएगा, प्रोजेक्ट उद्भव इंडियन आर्मी। चलिए 88 देखते हैं। 2 से 6 अक्टूबर 2023 तक 27वीं विश्व सड़क कांग्रेस world 27 world road congress organise, ये कहाँ पे हुई दोस्तों? World road congress organise important है, वर्ल्ड की बात कर रहे हैं। तो दोस्तों ये आपके प्राग चेक और प्राग और चेक रिपब्लिक, सॉरी, ठीक है, तो प्राग और चेक रिपब्लिक में हुई दोस्तों ये, तो याद रखिएगा इसको।
चलिए, 8 अक्टूबर 2023 को भारत और किस देश ने विद्युतीय अंतर संयोजन, हरित स्वच्छ हाइड्रोजन और आपूर्ति श्रृंखला के क्षेत्र में एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए, ठीक है। In English, India and which country sign an MOU in the field of electricity, interconnection, green and clean hydrogen and supply chain. तो ये दोस्तों सऊदी अरब, ठीक है, किसने? सऊदी अरब। चलिए 90, हाल ही में टेरेंस डेविस का 77 वर्ष की उम्र में निधन हो गया, वह क्या थे? तो दोस्तों टेरेंस डेविस एक फिल्म प्रोड्यूसर थे, ठीक है, कौन थे? Film producer. चलिए 91 देखते हैं, हाल ही में किस देश के कैल्विन किप्टम ने 2 घंटे और 35 सेकंड के विश्व रिकॉर्ड समय की में 45वीं शिकागो मैराथन जीत ली, ठीक है। तो ये भी दोस्तों इंपॉर्टेंट है, फोर्टी फिफ्थ शिकागो मैराथन रिकॉर्ड समय में जीतने वाले बने हैं केनिया के, ठीक है, कहाँ के? केनिया के, ठीक है। कैल्विन किप्टम नाम भी याद रखना, कैल्विन किप्टम, के से कैल्विन, के से किप्टम, तो के से केनिया, ठीक है, ऐसे करके याद कर लो। चलिए वर्ल्ड मेंटल हेल्थ डे दोस्तों, वर्ल्ड मेंटल हेल्थ डे 10 अक्टूबर को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 10 अक्टूबर को। चलिए 93 देखते हैं, 19वें एशियन गेम्स 2023 में भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने कौन सा पदक जीता है दोस्तों? तो अगेन नाइनटीन एशियन गेम्स में इंडियन मेंस टीम ने भी गोल्ड मेडल जीता है, ठीक है। ऐसे कबड्डी टीम ने भी गोल्ड जीता वुमेन ने, और मेंस हॉकी टीम ने भी गोल्ड मेडल जीता, ठीक है। हाल ही में नोकिया ने भारत की पहली सिक्स जी लैब का उद्घाटन किस शहर में किया है? तो दोस्तों नोकिया बहुत ही, जो पहले बचपन में आपको पता होगा नाइन्टीज़ के टाइम का बहुत बेस्ट फ़ोन होता था, बेंगलुरु में इन्होंने अपनी सिक्स जी लैब खोली है। 95 हाल ही में फ़िलिस्तीन के आतंकी संगठन हमास, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि न्यूज़ में है, ऑपरेशन अल अक्सा फ्लड किस देश में खिलाफ लॉन्च किया है? तो ऑब्वियसली दोस्तों इसराइल के खिलाफ लॉन्च किया है, ठीक है, याद रखिएगा इसको। अक्टूबर 2023 में केंद्रीय मंत्री अमित शाह की अध्यक्षता में मध्य क्षेत्रीय परिषद की 24वीं बैठक कहाँ आयोजित हुई? Twenty fourth meeting of central regional council, तो रीजनल काउंसिल को हेड तो भैया होम मिनिस्टर करते हैं, ये हुई उत्तराखंड में, ठीक है। चलिए 97, हाल ही में किस अंतर्राष्ट्रीय संगठन ने आंख की बीमारियों से पीड़ित लोगों की मदद के लिए स्पेसएक्स 2030 या स्पेक्स 2030 पहल की शुरुआत की? ठीक है, तो स्पेक्स 2030 की शुरुआत जो हुई ये डब्ल्यू एच ओ ने करी है। आंखों की बीमारी है दोस्तों ये, ठीक है, तो इसको याद रखना। चलिए 98 देखते हैं, 9 से 11 अक्टूबर 2023 तक भारतीय नौसेना द्वारा मानवीय सहायता और आपदा राहत अभ्यास चक्रवात 2023 कहाँ आयोजित किया गया दोस्तों? तो चक्रवात 2023 इंडियन नेवी ने करा इसको। दो चीज़ें आपको याद रखनी है, इंडियन नेवी ने करा, कहाँ करा? गोवा में करा, ठीक है।
केंद्रीय मंत्री पुरुषोत्तम रूपाला ने किस शहर में आयोजित सोलहवीं कृषि विज्ञान कांग्रेस का उद्घाटन किया दोस्तों? तो सिक्सटीन्थ एग्रीकल्चरल साइंस कांग्रेस ये कहाँ पे हुई दोस्तों? तो ये हुई कोची में। कहाँ पे हुई? कोची में दोस्तों, ठीक है। चलिए, शतक हो गया अपना, ये हंड्रेड। तो बयासी करोड़ रुपए की अनुमानित लागत से तीन सौ पंचानवे मीटर दो लेन मैरोग सुरंग का निर्माण किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में हुआ? तो सुरंग भी बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है क्योंकि भैया अभी टनल में अपने जो वीर लेबर थे, मतलब वर्कर थे, वो फंस भी गए थे। तो मैरोग सुरंग पूछ लेगा कहाँ पे है दोस्तों? तो जम्मू कश्मीर में है। कहाँ पे है? जम्मू कश्मीर। चलिए 101 देखते हैं। हाल ही में किस देश की ईगा स्वेटेक ने चाइना ओपन 2023 का खिताब जीता? ठीक है, तो स्वीगा एस्फिट जो स्वीटेक है या ईगा एस्फिटिक भी बोल सकते हैं इनको आप, नाम देख रहे हो इनके खतरनाक रहते हैं, जबान लड़खड़ा जाती है। Iga Swiatek has recently won the China Open title, तो ये पोलैंड की दोस्तों, ठीक है, कहाँ पे जीता है? पोलैंड में है ये चाइना की, ठीक है। नहीं नहीं, किस देश की ईगा स्वेटेक है? ये है दोस्तों पोलैंड की, इन्होंने चाइना ओपन जीता है, ठीक है, माफ कीजिएगा। तो है ये कहाँ की? पोलैंड की। चाइना से इन्होंने क्या करा है? चाइना ओपन टाइटल जीता है दोस्तों, ठीक है। चलिए, किस अभिनेत्री ने 28वें बुसान इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल 2023 में बेस्ट एक्ट्रेस अवार्ड जीता दोस्तों? तो दोस्तों twenty eighth Busan international film festival Karishma Tanna ने जीता। अब आपको लग रहा होगा ये कौन है? अरे एक लंबी सी एक्ट्रेस है, संजू बाबा में देखा होगा पिक्चर में आपने, करिश्मा तन्ना ने जीता। चलिए 103 अक्टूबर 2023 में association of mutual fund in India के नए चेयरमैन के रूप में किसे नियुक्त किया गया? नवनीत मुनोत को। अगेन वेरी लेस इंपॉर्टेंट। चलिए बीसवां एशियन गेम्स 2026 कौन भैया इसकी अध्यक्षता करेगा या मेजबानी करेगा? बहुत इंपॉर्टेंट, जापान करेगा। कौन करेगा दोस्तों? जापान करेगा। और दोस्तों पूछ ले नाइनटीन्थ किसने करे हैं? तो ये चाइना ने करे थे और बीसवां जापान करेगा, ठीक है। 360 वन वेल्थ हरून इंडिया की भारतीय अमीरों की जो 2023 की लिस्ट में शीर्ष स्थान किसका है? तो ये मुकेश अंबानी का। अगेन वेरी लेस इंपॉर्टेंट। 11 अक्टूबर 2023 को आठवां ब्रिक्स अंतर्राष्ट्रीय प्रतिस्पर्धा सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया दोस्तों? Eighth BRICS international competitiveness summit जो है ये न्यू दिल्ली में। कहाँ दोस्तों? न्यू दिल्ली। चलिए 107 देखते हैं। हाल ही में तंजानिया की पहली महिला राष्ट्रपति डॉक्टर सामिया सुलूहू हसन, कौन? डॉक्टर सामिया सुलूहू हसन को किस भारतीय विश्वविद्यालय ने डॉक्टरेट की मानद उपाधि से सम्मानित किया गया? तो दोस्तों जेएनयू का टाइटल मिला इनको। कहाँ का? JNU. Again very less important.
108 हाल ही में किस राज्य सरकार ने लेक लकड़ी, वेरी इंपॉर्टेंट, या प्यारी बेटी योजना को मंजूरी दी है? तो दोस्तों लेक लड़की है, लकड़ी नहीं है, <laughs> लेक लड़की, ठीक है, या प्यारी बेटी योजना को ये महाराष्ट्र में की है दोस्तों, ठीक है, महाराष्ट्र में। <laughs> चलिए 109 पानीपत के दूसरे युद्ध के नायक सम्राट हेमचंद्र विक्रमादित्य के सम्मान में हाल ही में स्मारक डाक टिकट जारी किया गया। अब पानीपत का जो दूसरा युद्ध है वो कब लड़ा गया था दोस्तों, ये बताना है। तो दोस्तों पता होगा आपको पानीपत का दूसरा युद्ध 1556 में लड़ा गया। तो दोस्तों अकबर और हेमू के बीच में हुई थी, ठीक है, आपको पता होगा अकबर और हेमू के बीच 1556। पानीपत है हरियाणा में, ये भी पता होगा आपको। चलिए, राष्ट्रीय जलीय जीव गंगा डॉल्फिन के संरक्षण के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए प्रत्येक वर्ष किस दिन राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस मनाया जाता है? तो दोस्तों ये इंपॉर्टेंट भी है क्योंकि राष्ट्रीय डॉल्फिन को उत्तर प्रदेश में स्टेट एक्वेटिक एनिमल ने भी डिक्लेयर किया गया है। और राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस मनाते हैं हम लोग 5 अक्टूबर को, और 5 ही अक्टूबर को वर्ल्ड टीचर डे भी होता है, तो ये दोनों डेटें याद रखिएगा। चलिए 111 दोस्तों, हाल ही में संस्कृत के विद्वान और ब्रह्म ऋषि संस्कृत महाविद्यालय नाडियाद के संस्थापक दहिया भाई शास्त्री का निधन हो गया। इन्हें किस वर्ष पद्मश्री से सम्मानित किया गया था? तो दहिया भाई शास्त्री को भैया 2016 में पद्मश्री मिला था। अगेन वेरी लेस इंपॉर्टेंट। चलिए तो 112 कह रहा है काम करते समय अपनी आंखों से प्यार करें थीम के साथ विश्व दृष्टि दिवस या वर्ल्ड साइट डे कब मनाया गया है? Love your eyes I work, ठीक है, तो ये कब मनाया गया दोस्तों? 12 अक्टूबर को। कब? 12 अक्टूबर, वर्ल्ड साइट डे। ऐसे ही 113 कह रहा है a help is related to which ministry, very important question. So दोस्तों अ हेल्प जो है ये किस मंत्रालय से संबंधित है? मत्स्य पालन, पशुपालन और डेयरी मंत्रालय से, ठीक है दोस्तों, मत्स्य पालन, पशुपालन और डेयरी मंत्रालय। चलिए 114 कह रहा है 2022 के राष्ट्रीय लता मंगेशकर सम्मान से किसे सम्मानित किया गया? तो दोस्तों 2022 का राष्ट्रीय लता मंगेशकर सम्मान इस बार उत्तम सिंह को मिला है। किसको मिला है? उत्तम सिंह को। 115 कह रहा है air force chief unveil the new flag of Indian air force during the annual air force parade 2023 in Prayagraj. ठीक, अब जो कि एयरफोर्स डे होता है आपका कब? अभी पढ़ा 8 अक्टूबर को। एयरफोर्स चीफ कौन है? तो वी आर चौधरी हैं। कौन है? वी आर चौधरी. इंपॉर्टेंट है ये, याद रखिएगा इसको। 116 कह रहा है हाल ही में किस राज्य के प्रसिद्ध जो मोर्चा राइस है उसको जीआई टैग मिल गया है, ठीक है। तो ये दोस्तों मोर्चा राइस जो है ये आपका बिहार का है। कहाँ का है? बिहार का। याद रखिएगा जीआई टैग काफ़ी आते हैं ज्योग्राफी से रिलेट करके।
हाल ही में किस राज्य में नीर महल जल महोत्सव का आयोजित किया गया दोस्तों? नीर महल जल फेस्टिवल आयोजित किया दोस्तों त्रिपुरा में। कहाँ हुआ? त्रिपुरा में, ठीक है। चलिए 118 कह रहा है अक्टूबर 2023 में भारत हैवी इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड के निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया? ये भी दोस्तों इंपॉर्टेंट है क्योंकि गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है ये, भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड। तो इसको दोस्तों बानी वर्मा को करा गया है। किसको? बानी वर्मा को बनाया गया है डायरेक्टर इसका। नाम याद रखना, बानी वर्मा। चलिए 119 देखते हैं, हर साल किस दिन अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया जाता है? तो दोस्तों international day of girl child ये हम लोग 11 अक्टूबर को मनाते हैं। कब मनाते हैं? 11 अक्टूबर को। चलिए 120 देखते हैं, हाल ही में किस राज्य की प्रसिद्ध मिठाई रसबली को जीआई टैग प्राप्त हुआ है दोस्तों? तो Rasabali has received a GI tag. तो दोस्तों ये किस स्टेट से है? ये उड़ीसा से है दोस्तों। कहाँ से है? उड़ीसा से। चलिए 121 देखते हैं, हाल ही में आईएमएफ ने वित्त वर्ष 2023-24 के लिए भारत की जो जीडीपी वृद्धि दर है उसका अनुमान बढ़ाकर कितने फीसदी कर दिया है? तो आईएमएफ इम्पॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है दोस्तों, ये काफ़ी न्यूज़ में भी रहती है और इसका हेडक्वार्टर भी कई बार पूछ लेता है, तो याद होगा आपको वॉशिंगटन डीसी में है, ठीक है। तो इसने जीडीपी ग्रोथ भारत की 6.3 परसेंट बताई है, तो इंपॉर्टेंट हो जाता है, ये इकोनॉमी में आ सकता है। चलिए 122, 11 अक्टूबर 2023 को किस केंद्रीय मंत्री ने एनिमेशन श्रृंखला के टीवी भारत है हम का शुभारंभ किया है? तो अनुराग ठाकुर ने दोस्तों ये करा है, खेल मंत्री हैं ये, के टीवी भारत है हम की योजना का शुरुआत करा है, ठीक है। बासठवीं राष्ट्रीय ओपन एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2023 में किस राज्य के मणिकांत एच एच ने 100 मीटर दौड़ में नया रिकॉर्ड बनाया है दोस्तों? ठीक है, in the in the sixty two national open athletic championship Manikant H H of which state has set a new national record in 100 metre race? तो दोस्तों कर्नाटक के हैं ये, कहाँ के हैं? कर्नाटक के। चलिए 124 देखते हैं, 10 अक्टूबर 2023 को बांग्लादेश प्रधानमंत्री शेख हसीना ने बयासी किलोमीटर लंबे रेल लिंक पद्मा ब्रिज का उद्घाटन किया। पहली चीज किसने किया? बांग्लादेश के प्रधानमंत्री। यह ब्रिज किस देश के सहयोग से बना है? तो दोस्तों आपको भारत लग रहा होगा, गलत है। शेख हसीना ने जो ब्रिज बनाया T two kilometre long Padma bridge, ये ब्रिज चाइना की मदद से बनाया है दोस्तों। किसकी मदद से? चाइना की मदद से बनाया है। और आपको पता होगा कि पद्मा नदी गंगा को गंगा को कहते हैं बांग्लादेश में, ठीक है। गंगा को बांग्लादेश में क्या कहते हैं? पद्मा कहते हैं, ठीक है। चलिए 125 देखते हैं, अक्टूबर 2023 में Bihar business connect investor summit का आयोजन कहाँ किया गया? ठीक है, Bihar business connect investor summit Bengaluru में हुई। तो ये बीपीएससी में ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं, यहाँ पे वेरी लेस इंपॉर्टेंट। 126, Sixtieth edition of landscape and gardening expo 2023 ये कहाँ पे हुआ दोस्तों? तो जो सोलहवां एडिशन है लैंडस्केप एंड गार्डनिंग एक्सपो ये मुंबई में हुआ। कहाँ हुआ? मुंबई में, ठीक है। 127 हाल ही में इसरो ने विज्ञान भारती के सहयोग से किस राज्य में, अरे sorry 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 charger गिर गया मेरा। हाल ही में इसरो ने विज्ञान भारती के सहयोग से किस राज्य में स्पेस ऑन व्हील्स नामक प्रदर्शनी का आयोजन किया दोस्तों? तो इसरो ने दोस्तों विज्ञान भारती ऑर्गेनाइज्ड करा ये एग्जीबिशन, ये लगाया अरुणाचल प्रदेश में। कहाँ लगाया? अरुणाचल प्रदेश। अब देखिए इसरो भी न्यूज़ में है, चंद्रयान भी छोड़ा, आदित्य एल वन भी छोड़ा, है ना, तो ये आ सकता है, ठीक है। किस देश को मृत्युदंड के खिलाफ विश्व दिवस के रूप में मनाया जाता है? ठीक है, मतलब world day against death penalty, मतलब किस दिन मनाया जाता है world day against death penalty? तो ये दोस्तों 10 अक्टूबर को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 10 अक्टूबर को, ठीक है। युद्धग्रस्त इजराइल में फंसे भारतीयों को स्वदेश लाने के लिए भारत सरकार ने कौन सा ऑपरेशन शुरू किया? मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों। तो दोस्तों ऑपरेशन अजय चलाया। क्या चलाया? ऑपरेशन अजय। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये। छत्रपति शिवाजी महाराज के प्रसिद्ध वाघ जो नख है को किस देश से भारत लाया जाएगा? ठीक है, ऑब्वियसली जिन्होंने हम पे राज किया, यूके से, ठीक है। हाल ही में किस राज्य सरकार ने युवा मितान परिवहन योजना लॉन्च की? ठीक है, which state government has recently launch Yuva Mitan Parivahan Yojana? तो दोस्तों ये छत्तीसगढ़ ने लॉन्च की। किसने की? छत्तीसगढ़ ने। हाल ही हाल ही में विश्व गाठिया दिवस मतलब वर्ल्ड आर्थराइटिस डे ये कब मनाया जाता है? तो दोस्तों वर्ल्ड आर्थराइटिस डे 12 अक्टूबर को मनाते हैं। कब मनाते हैं? 12 अक्टूबर को, ठीक है। डे कई बार आने लगे हैं अब बहुत ज़्यादा, तो इनको थोड़ा फोकस करना। 133 इसरो का दूसरा जो स्पेस पोर्ट है, कौन सा स्पेस पोर्ट भैया? कुलसेकर पट्टिनम में स्थापित किया जाएगा, जो किस राज्य में है? तो बताओ भैया इसरो का जो सेकंड स्पेस पोर्ट है ये किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? तो ये दोस्तों तमिलनाडु में करा जाएगा, ठीक है। अभी तक श्रीहरिकोटा आंध्र में था, अब ये तमिलनाडु में आएगा कुलेसक्रीपट्टिनम, ठीक है। चलिए दोस्तों 134 देखते हैं। हाल ही में खबरों में रहा प्रोजेक्ट कुइपर, है ना, बहुत इंपॉर्टेंट है प्रोजेक्ट कुइपर। ये किससे रिलेटेड है दोस्तों? तो प्रोजेक्ट कुइपर दोस्तों आपने पढ़ा होगा इसके बारे में, ये अमेजॉन से रिलेटेड है। किससे रिलेटेड है? अमेजॉन, ठीक है दोस्तों। तो ये इंटरनेट सर्विस वगैरह के लिए था, आपने पढ़ा होगा, बहुत ही न्यूज़ में भी रहा था प्रोजेक्ट कुइपर, ठीक है। चलिए 135 देखते हैं।
2 अक्टूबर 2023 को किस राज्य सरकार में, मतलब किस राज्य में अबुआ वीर दिशोम अभियान का शुभारंभ किया गया दोस्तों? In which state was the Abua Veer Dishom campaign was launch? तो ये दोस्तों झारखंड से करा गया है। अगेन थोड़ा इंपॉर्टेंट है, ज़्यादा नहीं है। उत्तर प्रदेश सरकार 14 अक्टूबर 2023 से मिशन शक्ति के किस चरण की शुरुआत करेगी? तो दोस्तों मिशन शक्ति बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसका चौथा चरण शुरुआत होगा। कौन सा होगा? चौथा चरण, ठीक है। हाल ही में किस राज्य सरकार ने स्वतंत्र अनुसूचित जनजाति आयोग की स्थापना को मंजूरी दे दी है? ठीक है, इंडिपेंडेंट शेड्यूल्ड ट्राइब कमीशन ये बनाया है महाराष्ट्र में। कहाँ? महाराष्ट्र में दोस्तों। चलिए एक सौ अड़तीस देखते हैं। 14 अक्टूबर 2023 को किस केंद्रीय मंत्री ने नई दिल्ली में इंडिया ज्वेलरी शॉपिंग फेस्टिवल का शुभारंभ किया है? तो इंडिया ज्वेलरी शॉपिंग फेस्टिवल का शुभारंभ नितिन गडकरी ने किया। किसने किया दोस्तों? नितिन गडकरी ने। एक सौ उनतालीस देखते हैं। अक्टूबर 2023 में केंद्रीय कैबिनेट ने एक स्वायत्त निकाय मेरा युवा भारत की स्थापना को मंजूरी दी है। इसके अनुरूप किस आयु वर्ग के युवा लाभान्वित होंगे? तो 15 से दोस्तों 29 वर्ष के लिए ये लॉन्च किया गया है, ठीक है। चलिए 140 देखते हैं। हाल ही में खबरों में रही कमार जनजाति, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट दोस्तों, ठीक है। कमार जनजाति कहाँ पे पाई जाती है? तो ये छत्तीसगढ़ की है। कहाँ की है दोस्तों? छत्तीसगढ़, कमार ट्राइब। चुनाव भी हुए इसलिए और इम्पोर्टेंट है। 141 अक्टूबर 2023 में उद्योग मंडल Indo American chamber of commerce के राष्ट्रीय अध्यक्ष का पदभार किसने ग्रहण किया? तो ये पंकज बोहरा ने किया दोस्तों। अगेन बहुत कम इंपॉर्टेंट है। चलिए दोस्तों 142 देखते हैं। हाल ही में इंडियन बैंक के नए कार्यकारी निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इंडियन बैंक के नए एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर शिव बजरंग सिंह बने। कौन बने? Shiv Bajrang Singh. Again three star दूंगा मैं, फाइव फिर भी नहीं दूंगा। हाल ही में किस लेखिका को 2022 में उनकी आत्मकथा सूर्यवामसम के लिए सरस्वती सम्मान से सम्मानित किया गया है? ठीक है, तो सरस्वती सम्मान सूर्यवंशम के लिए ऑटोबायोग्राफी लिखी है जो शिव शंकरी को मिला है। किसको मिला है? शिव शंकरी को सरस्वती सम्मान मिला है दोस्तों। हाल ही में जारी ग्लोबल हंगर इंडेक्स के 125 देशों की लिस्ट में भारत को कौन सा स्थान मिला? अगेन फाइव से भी अगर ऊपर स्टार होते तो वो दे देता। ग्लोबल हंगर रिपोर्ट के इंडेक्स में 125 देशों में भारत को 111वां स्थान मिला है दोस्तों। बहुत ही ज़्यादा दुख की बात है ये। चलिए 145 अक्टूबर 2023 में आरबीआई के नियमों के उल्लंघन के चलते पेटीएम पेमेंट्स बैंक पर कितने करोड़ का जुर्माना लगाया गया दोस्तों? पाँच पॉइंट उनतालीस करोड़ का जुर्माना पेटीएम पे लगा था ये, ठीक है। फ़ोन पे, जी पे, इन पे नहीं, ऐसे भी क्वेश्चन पूछ सकता है।
नवंबर 2023 को वर्ल्ड फ़ूड इंडिया 2023 का आयोजन कहाँ किया गया दोस्तों? तो वर्ल्ड फ़ूड इंडिया 2023 ये दिल्ली में हुआ। कहाँ पे हुआ? दिल्ली में, ठीक है। हाल ही में नासा के जो पार्सीवेरेंस रोवर ने किस ग्रह से डस्ट लेवल की तस्वीर भेजी है दोस्तों, ठीक है। तो पार्सीवेरेंस जो रोवर है, डस्ट डेविल नाम से हिंदी में है ये, इसकी फ़ोटो भेजी है, ये मार्स ग्रह से भेजी है। कहाँ से भेजी है? मार्स ग्रह से। इंपॉर्टेंट है ये काफ़ी ज़्यादा, ठीक है। स्पेस से रिलेटेड क्वेश्चन इस बार मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ काफ़ी आएंगे। हाल ही में राष्ट्रीय सिनेमा दिवस 2023 किस दिन मनाया गया? तो भैया नेशनल सिनेमा डे मनाया गया तेरह अक्टूबर को, ठीक है, तेरह अक्टूबर को। हाल ही में सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनी राइट्स लिमिटेड को नवरत्न का दर्जा मिला है, इस कंपनी की स्थापना किस वर्ष हुई? तो RITES Limited has got Navratna status in which year? तो 1974 में हुई दोस्तों। कब हुई? 1974 में। चलिए एक सौ पचासवां, ग्यारहवां सुल्तान जौहर कप 2023 किस देश में दोस्तों आयोजित किया गया? Eleven Sultan of Johor cup ये हुआ दोस्तों मलेशिया में। कहाँ पे हुआ? मलेशिया में। अगेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब देखो दोस्तों, मैं ऐसा कर रहा हूँ, डेढ़ सौ, डेढ़ सौ, डेढ़ सौ करके सोच रहा हूँ दस सेट करा दूँ क्या, या डेढ़ डेढ़ सौ के आपको कितने सेट करा दूँ ये बताओ। क्या पाँच सौ करा दूँ एक बार में या डेढ़ डेढ़ सौ रखूँ, ये ज़रा बताओ। देखो हर पहले वीडियो में मैं सजेशन आपके ले लेता हूँ, फिर कंटिन्यू करता हूँ, तो मुझे ज़्यादा सही लगता है, ठीक है। तो अभी मैं पाँच सौ सोच रहा था शूट करता, पर मैं सोच रहा हूँ आपको डेढ़ सौ कराता हूँ, या सौ सौ रखूँ, या तीन तीन सौ रखूँ, या पाँच सौ ही रखूँ, ये बताओ, ठीक है। मतलब हर महीने के पाँच सौ कराऊंगा, ये चीज़ समझ लो। जैसे अक्टूबर है, अक्टूबर के पाँच सौ क्वेश्चन कराने, तो डेढ़ डेढ़ सौ का सेट लगा दिया, एक लगा दिया आपका दो सौ का, ठीक है, ऐसे करा दूँ। या आप बताओ ढाई ढाई सौ करा दूँ, या आप बताओ पाँच पाँच सौ करा दूँ, या आप बताओ सौ सौ करा दूँ, ठीक है। ये जल्दी से मुझे बताओ, वीडियो डेली मिलेगा करंट का, उसके लिए परेशान ना हो। ये मुझे कमेंट में ज़रा आज सजेशन चाहिए, ठीक है बेटा। चलिए नमस्कार दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।